नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है global Atomy network team warrior में। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे Atomy की लेटेस्ट न्यूज़। जैसा कि आप सभी को पता है कि Atomy की जो लेटेस्ट न्यूज़ है, सही और सटीक जानकारी आप हमारे चैनल पे लगातार प्राप्त कर रहे हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे एक लेटेस्ट न्यूज़, बर्निंग न्यूज़ है। आज Atomy ऑफिशियल जो ग्रुप है वहाँ पे जो लेटेस्ट अपडेट हमें मिला है उसके बारे में आज डिस्कस करेंगे, जो कि Atomy के point of view, Atomy launching के पॉइंट ऑफ व्यू बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। दोस्तों Atomy का जो Data Migration का जो प्रोसेस है, जैसा कि कंपनी ने पहले भी डिस्कस किया था, ठीक है, वो जून में होने वाला है और उसकी जो डेट है वो आज कंपनी ने अनाउंस की है बाईस जून। बाईस जून से Atomy का जो Data Migration का काम है वो स्टार्ट होने वाला है, जो कि बहुत बड़ी न्यूज़ है। और जैसा कि आपको पता है कि कोरोना के चक्कर में Atomy का थोड़ा लॉन्चिंग डिले हो गया है, वरना ये जून में लॉन्च होनी थी। तो वो सारी सिचुएशन को देखते हुए अभी कंपनी ने सबसे पहले जब Atomy ऑफिशियली लॉन्च होगी तो उससे पहले कुछ प्रोसेस होती है जो कि पूरी करनी होती है, ठीक है। तो फर्स्ट प्रोसेस है Data Migration. अभी तक जितने भी रजिस्ट्रेशन साउथ Korea की Website पे चल रहे थे, जितने भी रजिस्ट्रेशन मेंबर हुए हैं अभी इंडिया के अंदर मोर देन फिफ्टीन लाख, तो सब लोगों का डाटा Atomy Korea की Website से Atomy India की Website पे माइग्रेशन का, का, का काम 22 जून से स्टार्ट होने वाला है सुबह 11 बजे से, ठीक है। और उसके बाद जैसे Data Migration का काम स्टार्ट होगा तो Atomy जितने भी मेंबर्स अभी जुड़े हुए हैं एज ए कंज्यूमर मेंबर जुड़े हैं अभी तक जितने भी, तो उन लोगों का KYC, KYC का मतलब होता है नो your user. जब आपका KYC कंप्लीट हो जाएगा तो तब आप Atomy के साथ पार्टनरशिप कर सकते हैं, एज ए बिजनेस अकाउंट आप अपना ओपन कर सकते हैं। तो आपका जो अकाउंट है वो डिस्ट्रीब्यूटर अकाउंट में कन्वर्ट हो जाएगा, जिसको बोलेंगे हम A D N, Atomy distributor number. अभी जो आप यूज़र आईडी बोलते हो सेम वे में इसका नाम होगा ADN नंबर, इसको बोला जाएगा Atomy डिस्ट्रीब्यूटर नंबर, ओके। तो कुछ प्रोसेस है जो दी गई है, कंपनी ने एडवांस में बताया है कि जैसे ही Data Migration का काम स्टार्ट होगा बाईस जून से, तो जो इंडियन डिस्ट्रीब्यूटर्स है उनको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस जो है वो फॉलो करना पड़ेगा, ओके। तो वो प्रोसेस इन्होंने दस स्टेप्स के अंदर बता रखी है, तो उसको आप देखिए ईजिली जो प्रोसेस है और वेरी इजी प्रोसेस है। तो एडवांस में कंपनी ने बता दिया कि आपको ये ये करना है। Atomy India dot com dot in की जो Website है उसमें सबसे पहले आपको लॉगिन करना है। जब Data Migration की प्रक्रिया कंप्लीट हो जाएगी उस दौरान ये कंपनी अपना लॉगिन का जो गेटवे है वो ओपन करेगी। तो आपको लॉगिन करके जो जो स्टेप्स बताए गए हैं वो अभी मैं आपको बताऊंगा अपने इस वीडियो के माध्यम से, जो कंपनी ने डिक्लेयर किया है। फिर जैसे ही बाईस तारीख से Data Migration की जो नेक्स्ट न्यूज़ आएगी उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे।
और जैसे ही इंडिया की Website पे KYC स्टार्ट होगी तो स्टेप बाय स्टेप हम उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे कि आप अपनी KYC किस प्रकार से कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो जो नए मेंबर्स हैं हमारे इस चैनल पे, तो आशा करता हूँ कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपको team warrior education training and support का पूरा सहयोग मिलेगा और आपके लिए Atomy की जो नॉलेज है उसके बारे में नई नई जानकारियाँ हम प्रतिदिन आपके लिए लेकर आते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। अभी हम Atomy की जो ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन आई है उसमें 10 स्टेप्स दिए गए हैं, उसके बारे में डिस्कस करते हैं, एक फॉर्मल डिस्कशन करते हैं just for knowledge purpose. Okay, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि मैं डिस्कस कर रहा था आपके साथ कि Atomy का जो Data Migration का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट होने वाला है और इसमें कुछ स्टेप्स दिए गए हैं आज जो आपके साथ हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, जो फर्स्ट स्टेप है, जैसे ही Atomy Data Migration स्टार्ट करेगी तो उसमें जो आपका पहला स्टेप है, सबसे पहले तो आपको Atomy India की जो Website है उसका एड्रेस सही मालूम होना चाहिए। ठीक है, तो Atomy dot com slash I N है ये, तो इस Website पे आपको लॉगिन करना है। ओके, उसके बाद सेकंड जो स्टेप है, आपको अपनी यूजर आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करना है। ठीक है, उसके बाद सेकंड स्टेप है एडिट माई अकाउंट, एक ऑप्शन आएगा edit my account. Edit my account के अंदर स्टेप थ्री में दो वीडियो दिए गए हैं, कंपनी इंट्रोडक्शन और कंपनसेशन प्लान। तो वो दोनों वीडियो आपको देखने हैं बेसिक नॉलेज के लिए। ठीक है, स्टेप फोर, स्टेप फोर में दिया गया है after reading the following documents please give consent if you agree. जो भी डॉक्यूमेंट्स के बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है तो आप direct direct seller direct seller agreement, second code of ethics and principles, compensation plan, policies and procedures. ठीक है, तो ये चारों सेक्शंस आपको पढ़ने हैं। डायरेक्ट सेलर एग्रीमेंट क्या है कंपनी का, जब आप Atomy में काम कर रहे हैं तो ये मस्ट है कि आपको Atomy की पूरी जानकारी होनी चाहिए, उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस और Atomy एथिक्स पे जो भी प्रिंसिपल्स इन्होंने बनाए हैं, code of conduct, code of ethics and principles और कंपनसेशन प्लान। जैसा कि Atomy की Website पे जब भी मैं कोई वीडियो बनाता हूं तो मैं सबसे पहले आपको बोलता हूं कि आप Atomy की Website पे जाइए, वहां पे इंडिया का कंपनसेशन प्लान दे रखा है, एक एक पॉइंट आपको पढ़ना है। सेम वे में कंपनसेशन प्लान के बारे में पूरा जानकारी चाहिए आपको, वो आपको देखना है। फिर पॉलिसीज़ एंड प्रोसीजर्स, Atomy की कुछ पॉलिसीज़ हैं, अगर कोई भी एटोमियंस पॉलिसी का वायलेट करता है तो Atomy के पास राइट है आईडी टर्मिनेट करने का। तो आप लोगों ने मेहनत की है तो अपना पास्ट का जो एक्सपीरियंस है दूसरी कंपनी के साथ आपने काम किया होगा वो साइड में रखिए। यहाँ पे आप Atomy में काम कर रहे हैं तो इसकी rule and regulations, codes of ethics, policies, direct seller, इन सभी चीज़ों पे आप एग्री हैं तो ही स्टेप फाइव पे आप जाइए। अगर एग्री नहीं है तो आप कस्टमर केयर में कॉल कीजिए और वहाँ पे कंफर्म कीजिए, आप अपने डाउट्स क्लियर कीजिए। और मेरे को ऐसा लगता नहीं कि ऐसी कोई चीज़ें हैं, बिल्कुल सारी चीज़ें हैं, टर्म्स एंड एग्रीमेंट सब चीज़ें बिल्कुल एक्यूरेट है, बिल्कुल सही पॉलिसी है इसकी। ठीक है, लेकिन आपको पढ़ना होगा ताकि आप अपनी टीम को बता सकें कि please follow Atomy rules and regulations, police policies जितने भी है, code of ethics, code of global code of conduct of Atomy, ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है और टीम को भी बतानी है। स्टेप फोर में वो सब कुछ आपको पढ़ना है। अगर आप एग्री हैं तो नेक्स्ट जो फिफ्थ स्टेप है उसमें आप अपना मोबाइल नंबर चेक कीजिए, ईमेल आईडी चेक कीजिए, password and change if required. आप अपना मोबाइल नंबर भी चेक कर सकते हैं, ईमेल आईडी भी चेक कर सकते हैं, पासवर्ड भी चेक कर सकते हैं, सब कुछ सही है। तो नेक्स्ट जो सिक्स स्टेप है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप है यहाँ पे, ठीक है। Six step, PAN verification required. जैसा कि 14 नवंबर से पहले, 14 नवंबर 2019, 14 नवंबर 2019 से पहले जितनी भी आईडी लग रही थी, जो Atomy एक डॉक्यूमेंट मांग रही थी, या तो पैन कार्ड या आधार कार्ड से आईडी लग रही थी। उस टाइम काफ़ी मेंबर्स ने आधार कार्ड से आईडी लगाई होगी और जिन्होंने पैन कार्ड अपडेट नहीं किया हो, ठीक है, या जिन्होंने पैन कार्ड से आईडी लगाई होगी आधार कार्ड अपडेट नहीं किया हो। तो अब सिक्स जो स्टेप है वो उसको ध्यान से सुनिए। जिन फ्रेंड्स ने, जितने भी यूज़र्स हैं उन्होंने आईडी लगाई है आधार कार्ड से, तो उनका पैन कार्ड का वेरिफिकेशन यहाँ पे करना होगा, हंड्रेड परसेंट मस्ट है, ठीक है। PAN verification required for members joining before fourteen November 2019। अगर आपने 14 नवंबर 2019 से पहले ज्वाइन किया है तो आपको पैन कार्ड वेरिफिकेशन करना होगा, और 14 नवंबर 2019 के बाद जितनी भी आईडी लगी है उसमें ऑलरेडी पैन कार्ड सभी का वेरीफाई हुआ है, ठीक है। ब्रैकेट में लिख रखा है, आप पढ़िए, those who have joined after 14 November 2019 will not be required to complete PAN verification. तो ये लाइन आप पढ़िए, और डाउट्स के लिए प्लीज़, इस डाउट्स के लिए, सिंपल डाउट्स के लिए कॉल मत कीजिए किसी को भी, ठीक है। यहाँ पे बिल्कुल क्लियरली मेंशन कर रखा है, तो पढ़िए। जिनकी आईडी फोर्टीन नवंबर 2019 के बाद लगी है उनको पैन कार्ड नंबर वेरिफिकेशन नहीं करना। ये सिर्फ 2019, 14 नवंबर 2019 से पहले जितनी भी आईडी लगी है, जिन्होंने पैन कार्ड नहीं दिया है उनको करना है अपडेट, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप सेवन, स्टेप सेवन में लिख रखा है for auto verification with Aadhaar. ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, काफ़ी लोगों के क्वेश्चंस हैं मेरे पास, कॉल्स भी आते हैं, ठीक है, कंपनी को मेल भी किया गया है, तो उसके बेसिस ने कंपनी ने हमारी जो चीज़ें हैं वो कंसिडर किया है। और ये स्टेप नंबर सेवन में कंपनी ने बताया है बिल्कुल क्लियरली, ये आप कंपनी ने रिमाइंड करवाया आप सभी को कि हमने जो आधार कार्ड के बारे में अपडेट दी थी पहले, वो स्टेप सेवन में हम कंप्लीट करेंगे। और उस क्या बोला गया था वो देखिए आप स्क्रीन के ऊपर, ठीक है। From verification with Aadhaar, from the drop down box select Aadhaar, input Aadhaar number and click on Aadhaar verification, click on send OTP, input OTP received and click on OTP verification button. Check your address, city, district, state, pin code, those these can not be edited further.
With Aadhaar card auto it will be verified on real time basis. तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसमें मैं आपको सारी चीज़ें बता रहा हूँ। जैसा कि कंपनी ने बोला था थोड़े दिन पहले कि आप आधार कार्ड से अपना मोबाइल नंबर कनेक्ट कीजिए, जैसा कि मैंने वीडियो बनाया था, अगर आपका आधार कार्ड Atomy के आपका आधार कार्ड से अगर मोबाइल नंबर कनेक्टेड है तो आपको कैसे चेक करना है कि आपका आधार कार्ड वाला मोबाइल नंबर काम कर रहा है। तो आधार कार्ड की जो Website है उस पर जा कर के आप अपना मोबाइल नंबर डालिए, आधार कार्ड नाम नंबर डालिए, सेंड ओटीपी करिए, ओटीपी आएगा आपके मोबाइल में, वो ओटीपी आप साइट पे डालिए तो आपका आपके मोबाइल के अंदर अगर ओटीपी आ रहा है तो आपका मोबाइल नंबर कनेक्टेड है, अगर कनेक्टेड नहीं है तो करवाना है आपको, ठीक है। अभी नियरेस्ट आधार कार्ड में वो क्यों करवाना है, यहाँ पे बिल्कुल क्लियरली लिखा हुआ है। इन इनपुट आधार नंबर, यहाँ पे आप अपना आधार कार्ड नंबर डालिए, क्लिक ऑन आधार वेरिफिकेशन। जैसे ही आप आधार वेरिफिकेशन के ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक ऑन सेंड ओटीपी, तो वो Atomy जो ओटीपी है वो आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा, फिर वो ओटीपी आप उसमें ओटीपी वेरिफिकेशन बटन पे क्लिक करेंगे, वहाँ पे अगेन आपको अपना एड्रेस, सिटी, सारी चीज़ें आप अपडेट कर सकते हैं। और अपडेट नहीं करना चाहते तो ठीक है, लेकिन जो आधार कार्ड में अपना डिटेल्स दे रखी है वो एक बार चेक कर लीजिए। With Aadhaar card auto it will be verified real time basis, जैसा कि कंपनी ने लास्ट ब्रैकेट में लिखा है आधार कार्ड ऑटो, ऑटो का मतलब ये ऑटो वेरिफिकेशन स्टार्ट हो जाएगा कुछ दिन में, it will be verified on real time basis, और वो वेरीफाई होता रहेगा। उससे पहले आपका जो आधार कार्ड का जो मोबाइल नंबर है, स्टेप नंबर फाइव में अगर आप मोबाइल नंबर चेंज करना चाहते हैं तो वो उसमें जाकर के चेंज कर सकते हैं आप, ठीक है। और उसी मोबाइल नंबर के ऊपर आपका आधार कार्ड का ओटीपी आएगा, ठीक है। स्टेप नंबर सेवन और स्टेप नंबर फाइव कनेक्टेड हैं, तो आप इसके बारे में देखिए सारी चीज़ें, ठीक है। Please check mobile number, email card, email ID, password, जो भी चीज़ें हैं तो ये यहाँ पे अपडेट कर देंगे आप। और ये जो जानकारी है जस्ट एक रफ आइडिया के माध्यम से बताई जा रही है। और जब ये माइग्रेशन स्टार्ट होगा, KYC स्टार्ट होगा, जब KYC स्टार्ट होगा तो उसमें किस प्रकार के जो स्टेप्स होंगे तो उसके लिए भी आपको बताया जाएगा कि ये स्टेप आपको फॉलो करने हैं डेफिनेटली। तो उसके बारे में अभी टेंशन मत कीजिए कि मैं कौन सा मोबाइल नंबर अपडेट करूँ, मेरा तो पहले ये था बाद में वो था, उसकी गाइडलाइन भी आएगी ऑफिशियल, ठीक है। तो जो आएगी गाइडलाइन उसका वेट कीजिए। अभी आपने जो अभी मोबाइल नंबर डाल रखा है वो आधार कार्ड से कनेक्टेड नहीं है, बहुत से मेंबर्स हैं इंक्लूडिंग मी आल्सो, ठीक है। तो आप अपना मोबाइल नंबर अपडेट कर सकते हैं, उसके लिए भी Atomy गाइडलाइन देगी, ठीक है। और फिर आधार कार्ड से जो कनेक्टेड मोबाइल अगर आपका नहीं है तो अभी आपके पास टाइम है, आप अपनी पूरी टीम को बोलिए कि आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर कनेक्ट करवाएं सभी लोग, ठीक है, क्योंकि वो वेरिफिकेशन में चाहिएगा। और लास्ट में लिखा है ऑटो वेरिफिकेशन, जैसे पैन कार्ड आपका ऑटो वेरीफाई हो रहा है, ऐसे ही कुछ फर्दर प्रक्रिया होगी जो कि Atomy ऑफिशियल्स आपसे डिस्कस करेंगे। अभी उसके बारे में मेरे को पता नहीं है कि किस प्रकार से ये ऑटो वेरीफाई करेंगे, और बहुत अच्छा कदम रहेगा ये, ठीक है। तो नेक्स्ट जो स्टेप है उसके बारे में देखिए आप।
Next B, seventh step seven का पॉइंट बी, तो इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। इसमें लिखा हुआ है बिल्कुल clearly, manual verification through other address proof document. हाँ जी, काफ़ी लोगों के क्वेश्चन थे, जैसा कि हमने सेंड भी किया था कंपनी को, तो उसमें ये दिखाया गया था कि choose one of your IDs from drop down box, जैसा कि passport, driving licence, voter ID. जैसा कि दो दिन पहले मेरे एक दोस्त से बात हुई थी तो उन्होंने बोला था कि ड्राइविंग लाइसेंस जिसने डाल रखा है उसका क्या प्रोसेस रहेगा। तो ये बिल्कुल उन लोगों के लिए है जो उन्होंने वो क्वेश्चन किया था। यहाँ पे बिल्कुल क्लियरली मेंशन किया हुआ है चूज़ वन ऑफ, जैसा ही आप ड्रॉप डाउन वेरिफिकेशन पे क्लिक करेंगे, आधार कार्ड आपने डाला है तो आधार कार्ड पे क्लिक कीजिए। सेकंड ऑप्शन अगर आपने पासपोर्ट डाला है तो उस पर क्लिक कीजिए, या ड्राइविंग लाइसेंस या voter ID. Input address proof document number, और वहाँ पे आप अपना डॉक्यूमेंट प्रूफ नंबर एंटर कीजिए। Attach address proof document front and back, वहाँ पे आपको अटैच करना है। Again modify address, city, district, state, pin code as per attached proof document. जो भी आप डॉक्यूमेंट प्रूफ अटैच कर रहे हैं उस टाइम जो भी एड्रेस है वो आप डाल सकते हो, वहाँ पे अपडेट कर सकते हो। Manual verification with passport, driving licence, voter ID may take up to two month. ये दो महीने तक आपका वेरिफिकेशन चल सकता है। अगर आपने passport, driving licence, voter ID से आप अपना एड्रेस अपडेट करवा रहे हैं कंपनी के साथ, तो इसमें आपका एड्रेस वेरिफिकेशन कंपनी के जो मैनेजमेंट टीम है वो एक एक करके मैनुअली वेरीफाई करेगी। जैसा कि आधार कार्ड में तो ऑटो वेरीफाई करेगी कंपनी, आपके पास ओटीपी आएगा तो वो कंफर्म हो जाएगा। जो जितने भी फ्रेंड्स जिन्होंने आधार कार्ड डाल रखा है एड्रेस प्रूफ में, अगर आपका आधार कार्ड से मोबाइल नंबर कनेक्टेड है तो आपकी आईडी बहुत जल्दी वेरीफाई हो जाएगी। और जिन लोगों ने आधार कार्ड नहीं डाल रखा, ड्राइविंग लाइसेंस डाला है, पासपोर्ट डाल रखा है, वोटर आईडी डाल रखा है, उन लीडर्स के जो आईडी है, Atomy के जो मैनेजमेंट टीम है वो officially one by one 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 करके वेरीफाई करेंगे, एक के बाद एक के बाद। मैनुअल वेरिफिकेशन उसे ही बोलते हैं, ठीक है। और ऑटो वेरिफिकेशन अगर आपका आधार कार्ड है तो वो ऑटो वेरिफिकेशन बहुत जल्दी हो जाएगा। तो ये डिफरेंस रहेगा, ठीक है। तो जिनके भी क्वेश्चंस थे, मैं चाहता हूँ कि उनको ये सवाल के जवाब मिल गए होंगे। दोस्तों काफ़ी लोगों ने क्वेश्चंस किए थे दो तीन दिन पहले मेरे से, और जैसा कि हमने कंपनी को मेल भी किया था तो कंपनी ने बिल्कुल आंसर बिल्कुल सही और सटीक आंसर दिया है कि जो लोग एड्रेस प्रूफ में पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस और वोटर आईडी डाल चुके हैं वो मेंबर अपना आईडी वेरिफिकेशन अगेन उनको डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा फ्रंट एंड बैक, और डॉक्यूमेंट का नंबर भी डालना पड़ेगा। और फिर आप अपना एड्रेस भी मॉडिफाई कर सकते हो जो आपका आधार, जो आपका सॉरी वोटर कार्ड में है, ड्राइविंग लाइसेंस में है, पासपोर्ट में है। और ये जो वेरिफिकेशन की प्रोसेस है आपकी आईडी पे दो महीने तक इसमें टाइम लग सकता है, लंबा टाइम लगेगा क्योंकि मैनुअली वेरीफाई करना है। Step number eight, give the consent one to four points of address proof documents upload notice. Give the consent on one four points of address proof document upload.
एक से जो चार के पॉइंट है, जैसा कि एक से लेकर के चार तक के जो स्टेप्स हैं कंपनी ने बताए हैं वो आप देखिए, ठीक है। और एड्रेस प्रूफ डॉक्यूमेंट्स अपलोड्स का जो नोटिस है वो आपको तुरंत मिल जाएगा, उसके ऊपर आपको देखना है। Give the consent on one four points, उसमें कुछ पॉइंट्स भी दिए गए होंगे एड्रेस प्रूफ डॉक्यूमेंट के कि कंपनी जो ये सेवन स्टेप का भी है इसके अंदर भी कुछ पॉइंट्स होंगे एक से लेकर के चार तक, उसमें लिखा होगा कि जो एड्रेस प्रूफ का डॉक्यूमेंट आप अटैच कर रहे हो, अपलोड कर रहे हो, इसमें जो एड्रेस वगैरह है ये सही है कि नहीं, तो आप इसको चेक कीजिए। इस तरीके का कुछ होगा उसमें, मैं जस्ट रफ आइडिया बता रहा हूँ, एक्चुअली प्रैक्टिकल हम तभी देखेंगे, ठीक है। स्टेप नंबर आठ का जो पॉइंट है वो मैं भी कंफ्यूज हूँ इसमें, बिल्कुल फ्रैंकली बता रहा हूँ, मैं कुछ अपनी तरफ से ऐड नहीं कर रहा हूँ। तो उसमें कुछ ऐसा हो सकता है कि हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जो एड्रेस प्रूफ डॉक्यूमेंट आप अपलोड का जो नोटिस कंपनी देगी उसमें कुछ पॉइंट्स चेक करेंगे एड्रेस वगैरह कि आप अपना नंबर चेक कीजिए इस तरीके का, तो उस टाइम आपको पता लगेगा, ठीक है। स्टेप नंबर नाइन में क्या है, स्टेप नंबर नाइन में जो है member member distributor are requested to update spouse detail if needed. जो भी मेंबर्स हैं, डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, अगर Atomy आपसे पूछेगी आप अपना स्पाउस डिटेल अपडेट कीजिए, आप हस्बैंड है तो आपको वाइफ का डिटेल वहाँ पे डालना है, नाम डालना है, अगर वाइफ ने आईडी लगाई तो हस्बैंड का डिटेल नाम वहाँ पे डालना है आपको। Click confirm button to submit your update information. उसके बाद आपको अपडेट इन्फॉर्मेशन का जो बटन है उसके ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको और बता रहा हूँ, जो छः पॉइंट और बच गई कंपनी के, एक बार उसको और सुनिए। इसमें लिखा हुआ है फर्स्ट पॉइंट पे, please take extra care while uploading the information as after submitting the information basic information can not be added until shopping mall is open. जो भी इंफॉर्मेशन आप डाल रहे हो KYC के दौरान, इंश्योर कीजिए कि सब इंफॉर्मेशन बिल्कुल सही हो। अगर एक बार आपने KYC कंप्लीट कर दी, उसके बाद आप कुछ एडिट करना चाहते होंगे कि आपने कुछ गलत सलत डाल दिया, स्पेलिंग मिस्टेक हो गया, तो बहुत ज़्यादा सावधानी बरतनी है। आप जो भी अपडेट कर रहे हैं वो कीजिए अच्छी तरीके से डॉक्यूमेंट के बेस के ऊपर। कुछ गलत होता है तो जब Atomy ओपन होगी उसके बाद ही आप अपडेट कर पाओगे, ठीक है। Step number two, after updating the required information upon verification Atomy member will be successfully migrated to Atomy. जब आपका KYC कंप्लीट हो जाएगा तो आपका अकाउंट ADN नंबर में चला जाएगा, जिसको बोलते हैं हम Atomy डिस्ट्रीब्यूटर नंबर, जैसा कि मैं अपने हर वीडियोज़ में बताता हूं आपको, ठीक है। Atomy डिस्ट्रीब्यूटर नंबर ADN, जो आपकी यूज़र आईडी है उसी का नाम ADN नंबर में जाना जाएगा कि आप Atomy के डिस्ट्रीब्यूटर मेंबर बन चुके हो, और ये यूज़र आईडी को अब बोला जाएगा Atomy डिस्ट्रीब्यूटर नंबर, ओके। जब आप कस्टमर केयर में कॉल करेंगे कभी कोई क्वेरी के लिए तो वो पूछेंगे कि सर प्लीज़ आप अपना Atomy डिस्ट्रीब्यूटर नंबर बताइए, ओके। नेक्स्ट थर्ड स्टेप क्या है, During the process of migration, Indian members will not be able to make any new registration on both South Korea website and India website. जैसा कि जो माइग्रेशन का जो प्रोसेस का जो टाइम है वो दो वीक चलेगा, एक वीक चलेगा, कितने दिन चलेगा, जब तक चलेगा तब तक आप Atomy India की Website पे और Korea की Website पे कोई भी रजिस्ट्रेशन नया नहीं कर पाओगे, होल्ड होगा वो, और कोई भी प्रोडक्ट आप परचेज नहीं कर पाओगे इंटरनेशनली कहीं से भी आप अपनी आईडी में, ठीक है। During the process of migration distributor can not purchase product from Atomy Korea website. आप Korea की साइट पे भी कोई प्रोडक्ट परचेज नहीं कर पाओगे, और as well as from any other Atomy subsidiaries और Atomy के दूसरे कंट्रीज जहाँ भी हैं, ठीक है। फिफ्थ नंबर देखिए, kindly note that only one single ID is applicable for the legal married couple. ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है काफ़ी लीडर्स का। यहाँ पे हस्बैंड और वाइफ की एक ही आईडी लगती है। सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहता हूँ, हस्बैंड और वाइफ की एक ही आईडी लगेगी। हस्बैंड की आईडी है तो वाइफ नहीं लगा सकती, वाइफ की आईडी है तो हस्बैंड नहीं लगा सकती। काफ़ी मेंबर्स हैं जिन्होंने डबल डबल आईडी लगा रखी है, तो यहाँ पे बिल्कुल क्लियरली मेंशन कर रखा है, hence please update only one ID in case you have two separate spouse ID. अगर आपके पास दो आईडी है तो सिर्फ आप एक ही आईडी अपडेट करोगे, या तो हस्बैंड की करोगे या वाइफ की करोगे। If Atomy India finds out finds out that a legal married couple has two separate IDs, member distributor has verified two separate IDs, the strict action will be taken as per direct selling agreement. अगर हस्बैंड और वाइफ दोनों ने आईडी यहाँ पे अपडेट कर दिया, दोनों ने KYC कर लिया और Atomy को तो पता चलना ही है हंड्रेड परसेंट, ऐसा कोई डाउट ही नहीं है, तो आपकी आईडी पे क्या एक्शन लिया जाएगा आप देखिए direct seller agreement and Atomy's code of ethics and principles आप पढ़िए अच्छी तरीके से, और मैं क्या बताना चाहता हूँ वो सब कुछ उसमें लिखा हुआ है। इसलिए जो फर्स्ट स्टेप था Atomy का, ये बोला था इन्होंने कि direct seller agreement and Atomy code of ethics and principles आप पढ़िए, आपके साथ क्या एक्शन कंपनी ले सकती है। अगर आपने कंपनी की कोई भी टर्म्स एंड कंडीशन को वॉयलेट किया तो डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट ये एक्शन लेते हैं। और मेरे यूट्यूब पर चैनल पर जाइए, वियतनाम में Atomy लॉन्च भी नहीं हुई है, वियतनाम के कुछ सिटीजन्स थे जो Korea में रह रहे थे और उनको कोरियन सिटीजन्स प्राप्त हो रखी थी ऑलरेडी, वो कुछ इलीगल एक्टिविटीज़ में पाए गए जिसमें sales master, diamond master, Sharon rose master तक की आईडी को कंपनी ने नहीं बख्शा। ये कंपनी किसी को नहीं बख्शेगी यहाँ पे अगर कोई भी टर्म्स एंड कंडीशन वायलेट करेगा। तो सबसे पहले बी एटोमियंस, एटोमियंस बनने के लिए आपको कंपनी के रूल एंड रेगुलेशन फॉलो करने हैं कि जैसा कि मैं हर बार अपने वीडियो में रिपीट करता हूँ, आपकी मेहनत कहीं ख़राब ना जाए, आपकी टीम की ख़राब ना जाए, आप यहाँ पे सब लोग सक्सेस हो जाओगे, हंड्रेड परसेंट आपको सक्सेस मिलेगी, लेकिन इसके रूल तो फॉलो करने पड़ेंगे हंड्रेड परसेंट, कोई शॉर्टकट रास्ता नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट सिक्स्थ है, soft copy of direct seller agreement with Atomy India will be available in member distributor profile section. Soft copy direct seller agreement जो भी है उसके बाद जब KYC कंप्लीट हो जाएगी तो आप अपना डाउनलोड कर सकते हो प्रोफाइल के अंदर, जो भी प्रिंट विंट ले सकते हो, जैसा भी होगा आपको बता दिया जाएगा उस टाइम पे, ठीक है। The date of availability of agreement will be announce after completion of proper process of migration. तो जो And date of availability of the agreement will be announce after completion of the process of migration. जैसे माइग्रेशन की जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगी तो date of availability of agreement और जो एग्रीमेंट आपकी Website पे कब आएगा इंडिया की Website पे, तो वो कंपनी बताएगी, सारी चीज़ें आपको बताएगी। और कोई क्वेरी है तो आप Atomy ऑफिस में कॉल कीजिए और मेरे को कॉल मत कीजिए सर, मैं यहाँ पे आपको वही इन्फॉर्मेशन बता रहा हूँ जो ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन Atomy की तरफ से आती है, वो मैं आपको यहाँ पे समझा रहा हूँ, ठीक है। तो मेरे को कॉल मत कीजिए, आप डायरेक्ट प्लीज़ Atomy ऑफिस का जो नंबर है ये दे रखा है वहाँ पे कॉल कीजिए। और क्रॉस लैग के मेंबर्स काफ़ी कॉल करते हैं, मेरी टीम के तो डाउट ऑलरेडी किल हो जाते हैं सेम टाइम सेम टाइम, लेकिन क्रॉस लैग के काफ़ी क्वेश्चंस करते हैं, मैं जवाब भी देता हूँ उनको, क्योंकि मेरा शेड्यूल भी काफ़ी बिजी है। तो मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि बिल्कुल सही और एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन मैं अपने चैनल के माध्यम से आपको दे रहा हूँ और काफ़ी लोगों के फिर भी डाउट्स आ जाते हैं, तो दोस्तों उन डाउट्स को क्लियर करने के लिए आप Atomy कस्टमर केयर पे प्लीज़ कॉल कीजिए। हंड्रेड परसेंट Atomy के स्माइल ऑफिसर आपकी हेल्प करेंगे, आपका कॉल रिसीव करेंगे, आपकी सारी क्वेरी की क्लियर करेंगे। मैं Atomy ऑफिशियल नहीं हूँ, मैं भी आपकी तरह एक मेंबर हूँ और मेरा ये मानना है कि जो भी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ वो सब हम लोगों की नॉलेज बढ़ाने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। तो आपकी कोई भी क्वेरी हो, ये नंबर दे रखा है कंपनी ने, इस पर आप कॉल कीजिए, डेफिनेटली आपके जो क्वेरी है उसके बिल्कुल सही आंसर मिलेंगे, ठीक है। और वैसे मैंने सारी चीज़ें इसमें वीडियो में क्लियर कर चुका हूँ मैं, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि आपकी जो टीम है उसमें जो Data Migration की जो प्रोसेस है एडवांस में कंपनी ने बताया है, आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक कीजिए, आधार कार्ड, पैन कार्ड, अपने सारे डॉक्यूमेंट, बैंक डिटेल सब कुछ आप अपना रेडी कर लीजिए जितना भी टाइम मिल रहा है आपको, ठीक है। और डेफिनेटली सभी लोग सक्सेस गेन करेंगे। और आप अपनी टीम पे फोकस कीजिए, टीम को ट्रेन कीजिए सही डायरेक्शन में। और जितने भी अगर आपके कुछ डाउट्स हैं, क्वेश्चंस हैं, तो आप हमारे चैनल पे विजिट कर सकते हैं। अभी जैसा कि मिस्टर अली ने आज Atomy के बारे में वीडियो डाला है, उसमें कुछ Atomy का जो परसेंटेज है वो बताया गया है कि Atomy कितना परसेंटेज डिस्ट्रीब्यूट करती है इंटरनेशनल कंज्यूमर्स के ऊपर। तो काफ़ी टाइम पहले जब Atomy India की Website आई थी और उससे पहले भी मैं टाइम टू टाइम बताता रहता हूँ कि Atomy का जो कंपनसेशन प्लान है उसको आप देखिए, बिल्कुल नीचे नीचे की लास्ट लाइन है उसको आप पढ़िए। और उसके ऊपर मैं नेक्स्ट वीडियो लेकर के आ रहा हूँ कि Atomy अपना जो परसेंटेज है, प्रॉफिट है, वो किस प्रकार से शेयर करती है, कितना परसेंट शेयर करती है, जो भी प्रॉफिट है उसका एक्यूरेट डाटा मैं आपके पास लेकर के आऊँगा। तो आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए। इस चैनल पे आप नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए और अगर आप Team Warrior के साथ जुड़ना चाहते हो तो आप ज्वाइन कर सकते हो, कॉल कीजिए, Whatsapp कीजिए, आपको team warrior education system and training का पूरा सपोर्ट मिलेगा।